प्यारे बच्चों, नवांकुर डिजी लेसन्स में आपका फिर स्वागत है। आज हम कक्षा पाँच हिंदी में पाठ नौ रम्मो और कल्लो नामक पाठ के प्रश्नों के उत्तर समझेंगे। तो आइए बच्चों, इस पाठ का पहला प्रश्न है, रधिया की लड़कियों के क्या नाम हैं? उत्तर, रधिया की लड़कियों के रम्मो और कल्लो नाम हैं। अगला प्रश्न है, रम्मो और कल्लो ने पढ़ाई लिखाई क्यों नहीं की थी? उत्तर, रम्मो और कल्लो ने पढ़ाई लिखाई इसलिए नहीं की थी कि वे कि वे अपनी माँ के काम में सहायता करती और अपने घर का कामकाज करती थी। अगला प्रश्न है, बाबूजी दोनों बहनों को क्यों पढ़ाना चाहते थे? उत्तर, बाबूजी दोनों बहनों को अपनी बेटियों की तरह मानते थे। वे उन्हें पढ़ा लिखा कर अच्छा इंसान बनाना चाहते थे। अगला प्रश्न है, रधिया लड़कियों को क्यों नहीं पढ़ाना चाहती थी? उत्तर, रधिया लड़कियों को इसलिए नहीं पढ़ाना चाहती थी कि घर के लोगों का काम कौन करेगा, पढ़ाने लिखाने से क्या फ़ायदा होगा, जब ये पढ़ जाएंगी तो हमारी जाति में इनके लिए पढ़ा लिखा लड़का कहाँ से मिलेगा। बाबूजी ने लड़कियों को पढ़ाने लिखाने में किस प्रकार सहायता की? उत्तर, बाबूजी ने लड़कियों को पढ़ने लिखने के लिए प्रोत्साहित किया। उनकी माँ को इसके लिए सहमत किया। वर्ष भर तक बाबूजी ने दोनों बहनों को स्वयं पढ़ाकर उनकी सहायता की। रम्मो और कल्लो को शिक्षा प्रशिक्षण संस्था में किस आधार पर प्रवेश मिला? उत्तर, रम्मो को परीक्षा फल के आधार पर तथा कल्लो को परीक्षा फल एवं खेलों के प्रमाण पत्रों के आधार पर शिक्षा प्रशिक्षण संस्था में प्रवेश मिला। अगला प्रश्न है, पढ़ाई करते हुए भी हम घर के कामों में किस प्रकार मदद कर सकते हैं? उत्तर, पढ़ाई करते हुए भी हम घर के कामों में मदद कर सकते हैं, क्योंकि जिस समय हम पढ़ाई नहीं करते हैं, उस समय हम भी रम्मो और कल्लो की तरह घर के कामों में मदद कर सकते हैं। बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हम अन्य तरीके से भी लिख सकते हैं, जैसे पढ़ाई करना विद्यार्थी का प्रथम कर्तव्य है, किंतु पढ़ाई करने के साथ साथ भी हम घर के कई कामों में मदद कर सकते हैं, जैसे घर की साफ़ सफ़ाई करना, पेड़ पौधों में पानी देना, हमारे घर में जो छोटे भाई बहन हैं उनको पढ़ाना, दादा दादी माता पिता की सेवा करना आदि। अगला प्रश्न है, बाबूजी ने दोनों लड़कियों का जीवन किस प्रकार बदल दिया? उत्तर, बाबूजी ने दोनों लड़कियों को पढ़ा लिखा कर तथा उन्हें अध्यापिका बनवा कर उनके जीवन को बदल दिया।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए या खाली स्थान भरो। बच्चों में भी उनके प्रति अपनापन था। दूसरा है, पढ़ लिख कर रम्मो का नाम रमावती और कल्लो का नाम कलावती हो गया। रधिया, तुम इन लड़कियों को विद्यालय क्यों नहीं भेजती हो? और अंतिम खाली स्थान है, दोनों परीक्षा में उत्तीर्ण हो गईं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के हिंदी शब्द लिखिए। फायदा, लाभ, मतलब, आशय या अर्थ, गुजारे, व्यतीत किए, जरूरत, आवश्यकता, किताब, पुस्तक, आंटी, चाची या काकी। इसके बाद सही जोड़ी बनाइए। पहला है, क्या तुम पढ़ना लिखना चाहोगी? प्रश्नवाचक वाक्य। दूसरा है, यही काम करना है, साधारण वाक्य। रविवार के दिन तुम दोनों मेरे पास आओ, आज्ञावाचक वाक्य। हम यह नहीं कर पाएंगे, निषेधवाचक वाक्य। इन लड़कियों को पढ़ना चाहिए, इच्छावाचक वाक्य। अगला प्रश्न है, दिए गए शब्दों को बहुवचन में बदलो। पहला है लड़की, लड़की का बहुवचन होगा लड़कियां। इसी तरह कॉपी, कॉपियां, नौकरी, नौकरियां, अध्यापिका, अध्यापिकाएं, सहेली, सहेलियां।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में से सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया वाले वाक्य छांट कर लिखिए। वह हंसता है, वह पत्र लिखता है, मोहन भागता है, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, हम सोते हैं, वह फल खाता है। अब ऊपर दिए गए वाक्यों में से सबसे पहले सकर्मक क्रिया वाले वाक्य छांट कर लिखेंगे। तो सकर्मक क्रिया वाले वाक्य, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, पहला। दूसरा, वह पत्र लिखता है। और तीसरा, वह फल खाता है। ये सभी सकर्मक क्रिया वाले वाक्य हैं। अगला है अकर्मक क्रिया वाले वाक्य। वह हंसता है, हम सोते हैं, वह हंसता है, हम सोते हैं, मोहन भागता है। ये सभी अकर अकर्मक क्रिया वाले वाक्य हैं। बच्चों, अभी हमने पाठ नौ रम्मो और कल्लो नामक पाठ के प्रश्नोत्तर, खाली स्थान आदि को समझा। और बच्चों, इसी के साथ हमारा यह पाठ यहीं पर समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।